अस्सलाम वालेकुम, मैं Asim Pathan, आप देख रहे हैं आपका channel Aligarh Budgies and Finches. दोस्तों आज हम बात करेंगे Vircon S के बारे में। दोस्तों ये एक तरीके का डिसइंफेक्टेंट है, इसके मैं आपको बेनिफिट्स बताऊंगा और इसको यूज़ करने का तरीका बताऊंगा। दोस्तों ये बेसिकली जो काम आता है ये एक तरीके का डिसइंफेक्टेंट है और ये जो बनता है इसका जो मेन सॉल्ट है वो होता है पोटेशियम मोनोपरसल्फेट। दोस्तों ये ज़बरदस्त चीज़ है और काफ़ी सस्ती है, मेरे हिसाब से इसको महंगा नहीं बोलेंगे, सस्ता डिसइंफेक्टेंट है। ये आपके सेटअप में ज़रूर होना चाहिए। दोस्तों एक नंबर वन सॉल्ट तो यही है आपके सामने जो नज़र आ रहा है, Vircon S. अगर आपको Vircon S नहीं मिलता है तो दोस्तों आप सेकेंडली चॉइस पे ले सकते हैं विरकासिड एस। एक विरकासिड एस के नाम से भी आता है, उसमें भी ये सेम कंपोजिशन होता है। दोस्तों वो हमको तब लेना है जब हमको Vircon S ना मिले, तो विरकासिड एस ले सकते हैं। ये मोस्टली पोल्ट्री शॉप पर मिल जाता है जहाँ पर मुर्गियों की दवा मिलती है। ये आप देखें, ये एक लीटर पानी में पाँच ग्राम मिलाना है। दोस्तों मुझको आइडिया है तो मैंने डायरेक्टली मिला लिया है, आपको ग्राम वाले स्पून से इसमें मिक्स करना है, ठीक है, ज़्यादा ना हो जाए। दोस्तों याद रहे जहां पर आपको स्प्रे करना है सेटअप में या वन बाई वन केज के अंदर स्प्रे या बॉक्स में करना है, कहीं भी करना हो तो दोस्तों याद रहे कि पानी और उसका दाना बाहर निकाल लें। वैसे दाना पानी बाहर ना भी निकालें तो भी कोई लॉस नहीं है, लेकिन मैं रिस्क नहीं लेता हूँ कहीं ज़्यादा ना चले जाए पानी इसमें, तो इस वजह से मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। आप चाहें ना भी निकालें, क्योंकि लोग बाग बहुत से ऐसे हैं जो दाना पानी बाहर नहीं निकालते हैं और डायरेक्टली स्प्रे कर देते हैं, लेकिन दोस्तों बाहर निकाल लें तो ज़्यादा बेहतर है। अब दोस्तों हमको जो बॉटल लेनी है वो इस तरीके की लेनी है, मैं आपको दिखाता हूँ। उसको दोस्तों पंप वाली बॉटल बोलते हैं। करीब एक डेढ़ लीटर की डेढ़ सौ रुपये या दो सौ रुपये की मिल जाएगी आपको अच्छी क्वालिटी की इस तरीके की। इसमें दोस्तों पंप मारना होता है तो फिर अंदर इसमें प्रेशर बन जाता है और बटन दबाते हैं, इसका प्रेस करते हैं तो देखें ये ऑटोमेटिक पानी निकलना स्टार्ट हो जाएगा। बस आपको सिर्फ बटन को दबा के रखना है, पानी खुद ब खुद निकलेगा। दोस्तों देखें इस तरीके से इसमें पंप मारना होता है, ठीक है। मैं एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ हूँ और एक हाथ से आपको काम करके दिखा रहा हूँ, तो थोड़ी बहुत परेशानी आ रही है वीडियो बनाने में। दोस्तों याद रहे कि पंप बहुत ज़्यादा नहीं मारना है। कई बार मैं बॉटल को क्रैक कर चुका हूँ, ज़्यादा पंप मारने की वजह से बॉटल फट जाती हैं, क्रैक हो जाती हैं। तो याद रहे कि पंप का जो प्रेशर है वो कम रहे। और देखें इस तरीके से आप बर्ड को मार सकते हैं डायरेक्टली स्प्रे। ये देखें मैं डायरेक्टली बर्ड्स के ऊपर मार रहा हूँ। साथ में देखें जो स्टिक पर ये बैठते हैं उस स्टिक को भी आप सही से पानी का प्रेशर मार दें उस पर। इस पर जितने भी जर्म्स होंगे वो सब ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि दोस्तों स्टिक से काफ़ी ज़्यादा चांस होते हैं इन्फेक्शन फैलने के। ये देखें ये वाली जो एंगल है इसके ऊपर भी मेरे बर्ड आकर पूरे दिन बैठते हैं और रात में सोते भी हैं। तो ये देखें मैं इस पर प्रेशर मार रहा हूँ डायरेक्टली। ये सब Vircon S का पानी है। इस तरीके से मैंने इस पर स्प्रे मार दिया, इस पर जितने भी जर्म्स होंगे वो सब ख़त्म हो जाएंगे।
दोस्तों सेटअप की दीवार, सेटअप की ज़मीन, केज की जाली, सब जगह इसको गीला कर देना है। बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है, बस हल्का हल्का आप स्प्रे मार दें, ठीक है। पानी नहीं बहाना है, बस हल्का हल्का स्प्रे कर दें ताकि वो गीलापन उस पर मॉइस्चर नज़र आए उसके ऊपर। तो उससे होगा ये, जहाँ जहाँ ये स्प्रे जाएगा वहाँ वहाँ के जर्म्स इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। दोस्तों इस्तेमाल करने का तरीका मैंने आपको बता दिया कि एक लीटर पानी में पाँच ग्राम मिलाना है। पहले आप बर्ड्स पर मार दें और बर्ड्स के बाद आप पूरे सेटअप में मार दें, ठीक है। तो बर्ड्स के ऊपर भी अगर जो भी वायरस या बैक्टीरिया होंगे इंशाल्लाह वो ख़त्म हो जाएंगे। और बर्ड पे किसी भी तरीके का कोई साइड इफेक्ट मुझको पिछले दो साल से नज़र नहीं आया है। मैं पिछले दो तीन साल से इस पर इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने बर्ड्स के ऊपर भी। बहुत से ब्रीडर ऐसे हैं जो सलाह नहीं देते बर्ड के ऊपर स्प्रे करने की, लेकिन दोस्तों मैं आप देखें सामने स्प्रे कर रहा हूं आपके, और कोई भी साइड इफेक्ट मुझको अभी तक नज़र नहीं आया। यहाँ तक कि आंख तक में अगर चले जाता है तो भी आंख में कोई इन्फेक्शन मुझको तो अभी तक नज़र नहीं आया। मुझको तो उल्टा ये लगता है कि अगर आंख में भी ये पानी जा रहा है थोड़ा बहुत, तो आंख के अंदर के आसपास के जो भी इन्फेक्शन होते हैं, जो भी बैक्टीरिया होता है, वायरस होते हैं, वो सब ख़त्म हो जाते हैं। और दोस्तों बर्ड्स के अंदर जो जुएँ पड़ जाती हैं वो भी इससे काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहती हैं, क्योंकि दोस्तों जब इसके ऊपर हम स्प्रे करते हैं तो वो पानी वो जुएँ चाटती हैं उस पानी को, ठीक है, पीती हैं उसको, तो पीने की वजह से वो जुएँ भी एक्सपायर हो जाती हैं। तो ये जो है आपको महीने में एक बार तो करना ही करना है, यानी कि साल में बारह बार अपने बर्ड्स के ऊपर स्प्रे करना है। इंशाअल्लाह किसी भी तरीके की बीमारी आपके सेटअप में नहीं आएगी। दोस्तों रानी खेत जैसी बीमारियों का भी ये प्रिवेंशन है। अगर आप इसको स्प्रे करेंगे तो रानी खेत जैसी बीमारियों से भी आपके बर्ड्स बचे रहेंगे, फॉल पॉक्स से बचे रहेंगे, फॉल प्लेग से बचे रहेंगे, एवियन डायरिया से बचे रहेंगे। तो दोस्तों काफ़ी सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। तो मुझे लगता है कि एक ज़रूरी चीज़ है ये। दोस्तों कुछ बर्ड मेरे यहाँ पर भी पड़े हैं, इसके अलावा कुछ बर्ड मेरे रेड आई बर्ड्स और कुछ फिशरी मेरे दूसरे सेटअप में भी हैं, वो इंशाल्लाह मैं आपको जल्दी दिखाऊंगा। अभी देखें, अभी तो मैं आपको स्प्रे करके दिखाता हूँ। ये देखें डायरेक्टली स्प्रे आप देखें मैं इतने बर्ड्स पर कर रहा हूँ, ठीक है। अगर इसमें कोई रिस्क होता, कोई प्रॉब्लम होती तो मैं बिल्कुल भी स्प्रे नहीं करता। तो डायरेक्टली मैं बर्ड्स के ऊपर भी स्प्रे करता हूँ। दोस्तों बर्ड के ऊपर स्प्रे करने से फ़ायदे ये हैं कि जो एक्सटर्नली जो इसके ऊपर इन्फेक्शंस होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। और कुछ पानी जो इसके ऊपर लगा रहता है इनके फैदर्स के ऊपर, उसको बर्ड चाटता है, और उस पानी को चाटने के बाद दोस्तों जो बर्ड्स के अंदर जो प्रॉब्लम होती है, जो बर्ड्स के अंदर इन्फेक्शंस होते हैं पेट में, वो भी दोस्तों काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहते हैं। दोस्तों मैंने अभी पेड़ लगाए नहीं है, कुछ पेड़ मैंने वन बाय वन लगा दिए हैं, कुछ पेड़ इसमें घूम रहे हैं क्योंकि ये अभी एडल्ट नहीं हुए हैं, पट्टे हैं सारे। तो मैं इनको अभी एक जगह रखा हुआ हूँ, जब तक इनकी मोल्टिंग कंप्लीट नहीं हो जाती है तब तक मैं इनको वन बाय वन नहीं लगाऊंगा। इस बार दोस्तों वन बाय वन काफ़ी सारे पेड़ लगाए हैं हमने म्यूटेशन के। दुआ करिएगा कि सब सक्सेसफुल रहें, सब बढ़िया रहें। अब तक माशाल्लाह जितने भी बर्ड्स लिए हैं सब एक नंबर के बर्ड्स आए हैं हमारे पास। बहुत अच्छे बर्ड्स हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी के, बहुत अच्छे साइज़ में, आपको नज़र भी आ रहे होंगे सारे बर्ड्स।
देखें दोस्तों, जाली पे भी स्प्रे मार रहा हूँ मैं, तो आपको जाली पे भी स्प्रे मारना है। पूरी तरीके से हर जगह कोने कोने पे स्प्रे मारना है। महीने में एक बार करना है। आप चाहें तो पंद्रह दिन में एक बार भी कर सकते हैं, लेकिन मैं पंद्रह से बीस दिन बाद या कभी पच्चीस दिन में या एक महीने में मैक्सिमम स्प्रे कर ही देता हूँ इन पर। देखें दोस्तों, जावा के ऊपर भी हमने स्प्रे कर दिया है, ठीक है। जावा के ऊपर डायरेक्टली स्प्रे कर दिया हमने एक लीटर पानी में पाँच ग्राम मिला के। इसी तरीके दोस्तों बजीज़ के ऊपर भी कर सकते हैं आप, फिंचेस के ऊपर भी कर सकते हैं, लव बर्ड के ऊपर भी, या किसी भी बड़े बर्ड्स के ऊपर कर सकते हैं। किसी तरीके का नुकसान अभी तक हमको नहीं मिला है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी, हमने जब आपको समझाया समझ आ गया होगा। फाइनली मैं यही कहूँगा कि अगर आपको स्प्रे करने के लिए कुछ डिसइंफेक्टेंट चाहिए तो नंबर वन जो है Vircon S है, नंबर सेकंड विरकासिड एस है, और थर्ड पे दोस्तों मुझे नहीं पता कौन सा है, मैं तो बस इन्हीं दो पे यकीन रखता हूँ। नंबर वन Vircon S, ठीक है। और Vircon S दोस्तों हर जगह मिल ही जाता है, ऐसा नहीं है नहीं मिलेगा दोस्तों, इंपोर्टेड प्रोडक्ट है, ऑल ओवर the world में ही आपको मिल जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।